कसर फ़ीसद की शक्ल में, फ्रैक्शन एज ए परसेंटेज। कसर को फ़ीसद की शक्ल में भी लिखा जा सकता है। आइए देखते हैं कि हम ऐसा कैसे कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आधा या एक बटे दो। अब अगर मैं शुमार कुनिंदा और नसब नुमा दोनों को ही पचास से ज़रब देती हूँ तो मुझे मिलेगा पचास बटे सौ। तो क्या मैं पचास बटे सौ को पचास फ़ीसद लिख सकती हूँ? इसका मतलब ये है कि मैं आधे को पचास फ़ीसद लिख सकती हूँ। तो हमने यहाँ क्या किया?
हमें एक मसावी कसर मिली।
जिसका नसब नुमा सौ था। अब हम इसे एक फ़ीसद की शक्ल में ज़ाहिर कर सकते हैं। लेकिन हमें
ऐसी कसर मिली ही क्यों?
जिसका नसब नुमा सौ था, क्योंकि फ़ीसद की तारीफ़ कहती है कि वो सौ में से है। यानी फ़ीसद का मतलब है सौ में से होना। और इसीलिए ज़रूरी है कि हम नसब नुमा की जगह पर सौ को लेते हैं। लिहाजा अगर हमारा नसब नुमा सौ है तो जो भी हमारा शुमार कुनिंदा है, उसे हम फ़ीसद कहते हैं। आइए कुछ और मिसालें लेते हैं। जैसे सैतीस बटे सौ। अब इस मिसाल में नसब नुमा पहले से ही सौ है तो हम आसानी से इसे सैतीस फ़ीसद कह सकते हैं। लेकिन आइए इस मिसाल को देखें। तेईस बटे पच्चीस। अब यहाँ पर नसब नुमा सौ तो नहीं है।
तो आइए एक ऐसी मसावी कसर तलाश करते हैं।
अब हम क्या कर सकते हैं? चार बार पच्चीस सौ होता है। तो आइए हम नसब नुमा और शुमार कुनिंदा दोनों को ही चार से ज़रब कर दें। अब जवाब हुआ बयानवे बटे सौ। चार बार तेईस होता है बयानवे। इसका मतलब है बयानवे फ़ीसद। आइए एक और मिसाल लेते हैं। एक सौ चालीस बटे दो सौ। अब इस मिसाल में निसब नुमा सौ नहीं है, ये सौ से ज़्यादा है,
ऐसी मसावी कसर तलाश करेंगे।
जिसका नसब नुमा सौ हो। तो अब क्या करने की ज़रूरत है? हमें नसब नुमा और शुमार कुनिंदा दोनों को ही दो से तकसीम करना पड़ेगा, ताकि हमें मिल जाए सत्तर बटे सौ। अब ये एक मसावी कसर है, जिसका नसब नुमा सौ है।
यानी इसे सत्तर फ़ीसद भी कहा जा सकता है।